नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है competition community में। मैं हूं आनंद कुमार और आज के इस वीडियो में हम कुछ पढ़ने वाले नहीं हैं, कुछ एनालिसिस करने वाले नहीं हैं, सिर्फ बात इस बात पे करेंगे, रोजगार की बात। कल एक युवक का मेरे पास मैसेज आया रात में। उसने बोला कि सर कोई वैकेंसीज नहीं आ रही है, कुछ पेपर क्लियर नहीं हो रहा है, रोजगार नहीं मिल रहा है, पढ़ रहा हूँ पर उसका परिणाम नहीं मिल रहा है, मेरा सुसाइड करने का मन कर रहा है। पहले तो उसकी बात सुनकर मैं खुद डर गया, लेकिन मुझे जिस तरह से उसे समझाना चाहिए था मैंने उसे बखूबी समझाया है। और मुझे ऐसा लगता है कि जो इस तरह की समस्या है वो सिर्फ उस युवक के साथ नहीं है। उस युवक ने मुझसे बात शेयर की, वो बहुत बड़ी बात है, लेकिन बहुत सारे युवक जो हैं वो शेयर नहीं करते, उनके मन में इस तरह से शंका चलती रहती है। लेकिन फिर से मैं उस युवक को जो मैंने बातें कही या फिर जो मैं आज आपसे कहने जा रहा हूं, अगर इस तरह के ख्याल आते हैं उन बातों को बहुत ध्यान से सुनना। यार उस दिन को सोचो कि जब आपको आपकी माँ ने नौ महीने आपको कोख में रखा, उतने सेक्रीफाइसेस करके, उतनी तकलीफ़ों से, उसके बाद आपका जन्म हुआ, आपके माँ बाप ने कितने सेक्रीफाइसेस किए आपको बचपन से लेकर अब तक आपने जो पढ़ाइयाँ की, आपके जो शौक पूरे हुए, सब कुछ उन्होंने किया इस उम्मीद में किया कि आप उनके बुढ़ापे की सहारा बनोगे, आप उनके लिए कुछ करोगे। और इस तरह से आपके मन में ख्याल आ कैसे सकते हैं? सबसे पहली बात तो इस तरह के ख्याल जो हैं आपके मन में आना ही नहीं चाहिए। और अगर आपका कोई एग्ज़ाम क्लियर नहीं हो रहा है और अगर आपको कोई रोज़गार नहीं मिल रहा है तो क्या सिर्फ इतना ही सॉल्यूशन है? इसके आगे आप कुछ नहीं कर सकते, हार मान गए तो ये तो आपकी सबसे बड़ी कमजोरी हुई ना। और जब भी इस तरह के आपके मन में ख्याल आते हैं तो सबसे पहले आप अपने माँ बाप के बारे में सोचो, उनके सेक्रीफाइसेस के बारे में सोचो, आप किस लिए इस दुनिया में हो ताकि उनके लिए कुछ कर सको, अपने परिवार के बारे में सोचो। अगर आपने इस तरह के कुछ स्टेप्स उठा लिए तो आप तो चले जाओगे, लेकिन भुगतना किनको पड़ेगा वो सोचो। जिंदगी भर वो जिंदा तो रहेंगे लेकिन वो मरे हुए के बराबर रहेंगे। तो कभी भी इस तरह का ख्याल आए तो सबसे पहले आप अपने परिवार के सेक्रीफाइसेस के बारे में सोचो, उनके बारे में सोचो, आप अपने बारे में सोचो, आप अपनी अंतरात्मा के बारे में सोचो कि आप हार कैसे सकते हो। आज वैकेंसीज नहीं आई, आप आज खड़े होगे सबके साथ में तो कल वैकेंसीज आएगी। मेहनत करो, मेहनत का परिणाम कभी भी जायज़ नहीं जाता। और आप अपने आप से कभी भी हारना मत। और अगर कभी भी ऐसा लगे कि आप अपने आप से हार रहे हो तो अपने आप को मोटिवेट करने के लिए आप अपनी फैमिलीज़ का सहारा ले सकते हो, उनके फैमिलीज़ के बारे, आप अपने फैमिलीज़ के बारे में सोच सकते हो।
तो खैर, सबसे पहले इस तरह का ख्याल आपके मन में नहीं आना चाहिए। आपका काम है ईमानदारी के साथ में मेहनत करना, डेडिकेशन के साथ में मेहनत करना, अपने परिवार के बारे में सोचना, अपने गोल के बारे में सोचना, अपने टारगेट के बारे में सोचना। और जब आप अपने गोल के बारे में सोचोगे, जब आप अपने अपने टारगेट के बारे में सोचोगे, तो ये जायज़ सी बात है कि आपको डिमोटिवेशन होगा। तो उस डिमोटिवेशन से कैसे आपको लड़ना है ये आपको पता है कि आपको क्या करना है। आप और जोर लगाओ और अधिक मेहनत करो। अगर वो चीज़ आपको नहीं मिल रही है जो आपको चाहिए तो और अधिक मेहनत करो, वो चीज़ आपके पास में आएगी। लेकिन इस तरह का ख्याल और वाहियात ख्याल मुझे बहुत बकवास लगता है। तो इस तरह के ख्याल आप अपने मन से निकालिए और अपने परिवार के बारे में सोचिए, अपने लोगों के बारे में सोचिए। कुछ भी करने से पहले सोचना ज़रूर, और इस तरह से ख्याल तो पहले आपके मन में आना ही नहीं चाहिए, ठीक है। चलिए, तो आज जिस मुद्दे पर मैं बात करने वाला हूं और मुझे बहुत दिनों से लग रहा था कि इस मुद्दे पर बात होनी चाहिए, वो बात है रोजगार की बात। मैं पढ़ा रहा हूं, आप पढ़ रहे हो, बहुत सारे लोग पढ़ रहे हैं, बहुत सारे लोग पढ़ा रहे हैं, लेकिन इसका मतलब क्या जब तक आपको रोजगार ही ना मिले। तो एक पूरे देश में मुहिम छिड़ा हुआ है, क्योंकि पिछले कुछ दिनों से सरकार जो है युवाओं को अनदेखा कर रही थी। युवा चार चार साल, तीन तीन साल परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, लेकिन ना उसका रिजल्ट का पता है और किसी एग्जाम का ना नोटिफिकेशन का पता है। आप लोगों को तो पता है कि 2019 इलेक्शन से पहले नब्बे हज़ार रेलवे ने वैकेंसीज निकाली, उसका नोटिफिकेशन भी जारी हो गया था, एग्जाम डेट अभी तक कोई पता नहीं। एसएससी का भी आपको वही हालत पता है। बहुत सारे राज्यों में भी देख लो, सिर्फ हम सेंट्रल लेवल की बात नहीं कर रहे, बहुत सारे राज्यों में देख लो, हर राज्य का यही स्थिति है। नोटिफिकेशन जारी होता है, डेट जारी होता है, लंबे लंबे वादे होते हैं, लेकिन वादों को पूरा नहीं किया जाता। तो सबसे पहले जो ट्रेंड चल रहा है आज के समय में, SpeakupforSSCRaiway, इस ट्रेंड को रुकने मत देना। क्यों? क्योंकि समस्याएं कहाँ हैं वो मैं आपको आगे बताने वाला हूं। ये भी आप लगातार ट्वीट करते रहना, चाहे आप जहां ट्वीट, ट्विटर पे ट्वीट करो, फेसबुक पे इस कैंपेन को चलाओ, सोशल मीडिया के जितने प्लेटफॉर्म हैं उस जगह पे कैंपेन चलाओ। इसके अलावा SpeakupForteachers का ये सारे ट्वीट आप लगातार करते रहो। competition community भी अपने ट्विटर हैंडल से इन तीनों ट्वीट्स को करेगा, आप उसे भी रीट्वीट करके ऊपर बात पहुंचा सकते हो। हालांकि ऊपर बात पहुंची और एसएससी का जो रिजल्ट है वो अक्टूबर में डिक्लेयर किया जाएगा, इस बात पे भी सहमति बनी है। और यहाँ पर एक पॉइंट मैं आपको समझाने वाला हूं, क्योंकि कहीं ना कहीं मैं जिस तरह से देख रहा हूं, डेली वीडियोस देख रहा हूं, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि एसएससी का जो रिजल्ट है वो अक्टूबर में क्लियर होगा टीयर थ्री का। तो बहुत सारे लोग खुश भी हो गए हैं। तो खुश हो गए तो यही तो सरकार चाहती है कि आप खुश हो जाओ और इस आरआरबी को, जो कि एक सबसे बड़ा मुद्दा है, ये दब जाए।
क्योंकि अगर आरआरबी का मुद्दा दब गया, जो नब्बे हज़ार वैकेंसीज निकाली गई थी और जो आपको इलेक्शन से पहले वादा किया गया था, ये दब गया, तो फिर आगे आप लड़ाई नहीं लड़ पाओगे। तो यही तो है, जब भी कोई बड़ा मुद्दा बनता है तो कुछ दिन तक वो मुद्दा बड़ा रहता है, उसके बाद अपने आप शांत हो जाता है। तो इस मुद्दे को तब तक शांत नहीं होने देना है जब तक आपकी मांगें पूरी ना हो जाए, जब तक हमारी मांगें पूरी ना हो जाए। मांग क्या होनी चाहिए? मांग होनी चाहिए या फिर मांग है एसएससी को रिफॉर्म करो। क्यों? क्योंकि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन में तो हमने कई बार सुना है भ्रष्टाचार के आरोप लगाए हैं और कई लोग कहते हैं कि एसएससी में भ्रष्टाचार होता है, तो एसएससी में रिफॉर्म्स करो। एसएससी का नोटिफिकेशन आता है तीन साल पहले, एक साल में एग्जाम का पूरा प्रोसेस हो जाना चाहिए, लेकिन हो नहीं पाता। इसके बाद जितने भी recruitment एजेंसियां हैं, बड़ी एजेंसियां हैं, सेंट्रल लेवल पे 20 recruitment एजेंसियां हैं, सब में रिफॉर्म्स की आवश्यकता है। यूपीएससी का प्रॉपर कैलेंडर आता है, कैलेंडर के अनुसार एग्जाम कंडक्ट हो जाता है, सब कुछ हो जाता है। तो इन एजेंसियों में क्यों नहीं होता? आप बोलते हो कि इन एजेंसियों में ज़्यादा स्टूडेंट होते हैं, आरआरबी में तीन करोड़ स्टूडेंट ने फॉर्म भरा, तो हमारे पास वेंडर्स नहीं है, हम एग्जाम कंडक्ट नहीं करवा सकते, तो इलेक्शन कैसे कंडक्ट हो जाता है? पचास करोड़ लोगों का आप वोट ले लेते हो, वो भी तय समय पे। सबसे बड़ा हमारा लोकतांत्रिक देश, सबसे ज़्यादा लोगों का वोट एक साथ मैनेज कर पाता है, तो इन युवाओं को आप मैनेज कैसे नहीं कर सकते? तो यहाँ पर ये जो कैंपेन शुरू हुआ है, इस कैंपेन को आप रुकने मत देना। बस मैं इतनी बातें कहना चाहता हूँ, इस कैंपेन को जारी रखना जब तक आपकी जो मांग है, जब तक आपकी मांग पूरी ना हो जाए, एसएससी, आरआरबी जैसे recruitment बोर्ड में रिफॉर्म्स ना आ जाए, व्यापम जैसे recruitment बोर्ड में रिफॉर्म्स ना आ जाए, तब तक इस कैंपेन को रुकने मत देना, चाहे सेंट्रल लेवल पे हो चाहे स्टेट्स लेवल पे हो। कैंपेन को जारी रखना, क्योंकि आपको अब तक पता चल गया होगा कि आपके पास में क्या पावर है। पावर है तभी तो एसएससी का जो रिजल्ट डिक्लेयर का डेट है टीयर थ्री का, वो आ गया। और अगर अभी यहाँ पर आप ठंडा पड़ गए, यानी कि इस मुहिम को शांत कर दिया, तो एसएससी टीयर थ्री का रिजल्ट क्लियर हो जाएगा, टीयर फोर अटका देंगे। तो इस तरह से इस मुद्दे को शांत नहीं होने देना है, तब तक शांत नहीं होने देना है जब तक इन सब में रिफॉर्म्स ना आ जाए और जब तक आपकी और हमारी मांग पूरी ना हो जाए। क्योंकि हमको क्या चाहिए? रोजगार चाहिए। हम में टैलेंट की कमी नहीं है, हम समाज के लिए निकम्मे नहीं हैं, आप और हम समाज के लिए निकम्मे नहीं हैं। हमें चार चार साल हम तैयारी करते हैं, तीन तीन साल हम तैयारी करते हैं, लगातार लगे हुए रहते हैं, घर से बाहर निकलते हैं, परिवार वाले बहुत मेहनत से पैसा देते हैं।
छोटे से रूम के कमरे में लगातार पढ़ते रहते हैं, हाँ आज एग्ज़ाम हो जाएगा, कल एग्ज़ाम हो जाएगा, हम आप पे भरोसा दिखाते हैं, लेकिन एग्ज़ाम कंडक्ट होता ही नहीं है। बच्चे फ्रस्ट्रेशन में आ जाते हैं, डिप्रेशन में आ जाते हैं, फिर इस तरह के मन में ख्याल आते हैं कि सुसाइड कर लूँ, ये कर लूँ, वो कर लूँ। इस, इन सबका जिम्मेदार है कौन? इन सबका जिम्मेदार सरकार है, इन सबका जिम्मेदार कहीं ना कहीं अपोजिशन पार्टी है और इन सबका जिम्मेदार पूरा सिस्टम है। अच्छा, आपको क्या लगता है कि ये जो आज पूरा मुद्दा उठ रहा है, इस मुद्दे को बल किसको देना चाहिए था? इस मुद्दे को बल देना चाहिए था हमारे देश की अपोजिशन पार्टी को। पूरे देश को चलाने में जितना रोल सरकार का होता है, उतना ही रोल अपोजिशन पार्टी का भी होता है, उतना ही रोल मीडिया का भी होता है। मीडिया को भी अगर सरकार की तरफ से कोई गलत पॉलिसीज लाई जा रही है या फिर युवाओं के साथ में गलत हो रहा है तो उस मुद्दे को उठाना चाहिए था, अपोजिशन पार्टी को सामने खड़ा होना चाहिए था, इस मुद्दे को आगे लेकर जाना चाहिए था। मानसून सत्र शुरू होने वाला है, उस मानसून सत्र में इस मुद्दे को उठाया जाना चाहिए था। तो पूरे सिस्टम में सुधार की आवश्यकता है। यहाँ पर अगर मैं सरकार की बात करूँ तो सरकार से हमारी कोई दुश्मनी नहीं है, हम युवाओं के साथ में खड़ा हैं, युवाओं के साथ में न्याय होना चाहिए, उनको रोजगार मिलना चाहिए। अगर आपने नोटिफिकेशन जारी किया है तो आप उस नोटिफिकेशन के आधार पर तय समय पर एग्जाम कंडक्ट करवाएँ, क्योंकि बहुत सारे ऐसे युवा हैं जो अपनी नौकरी को छोड़कर उस नौकरी की चाहत में तैयारी कर रहे हैं, अपने घर से दूर रहकर, अपने परिवारों से पैसा लेकर, परिवार वाले जो हैं बहुत सेक्रीफाइसेस करके उनको पैसा दे रहे हैं और वो तैयारी कर रहे हैं। तो आपको उनकी बात सुननी पड़ेगी और जो आपने प्रोमिसेस किया है, युवाओं से जो प्रॉमिस करके आपने जो वोट लिया है, उस प्रॉमिस को पूरा करना पड़ेगा। और यहाँ पर अपोजिशन की भूमिका क्या होनी चाहिए? अपोजिशन की भूमिका होनी चाहिए सरकार पर दबाव बनाने की, पर वो तो अपनी ही रोटी सेकने में लगे हुए हैं, उनकी रोटी कैसे सीखेगी? बिहार में इलेक्शन है तो बिहार में इलेक्शन का मुद्दा क्या होना चाहिए, उस पर उनको फोकस है। अभी बिहार में पहला एसआई का एग्जाम तो क्लियर हुआ नहीं और उसके बाद दूसरा एसआई का एग्जाम कंडक्ट होने लगा। अभी इलेक्शन है कुछ दिन बाद बिहार में, तो उससे पहले सरकार ने युवाओं को लुभाने के लिए एसआई की भर्ती निकाल दी। भर्ती तो निकाल दी है, लेकिन वो भी कंडक्ट होगा या नहीं, आप अच्छे तरीके से समझ सकते हो। तो कभी भी झांसे में मत आओ, अब वोट के बदले रोजगार मांगो, क्योंकि आपको रोजगार नहीं मिलेगा तो कोई मतलब की बात नहीं है। कोई आपका पढ़ा हुआ जो भी है, आप समाज के लिए निकम्मे बन जाओगे, ये सब सारी चीज़ें होती रहेंगी। तो मांग जो है, एसएससी में रिफॉर्म्स लाओ, कैलेंडर निकालो, कैलेंडर के अनुसार जो यूथ है वो अपनी तैयारी करेगा, वो अपना कैरियर डिसाइड करेगा कि मुझे किस फील्ड में जाना है। प्रॉपर तय समय पर एग्जाम कंडक्ट करवाओ, तय समय पर नोटिफिकेशन जारी करो, तय समय पर एग्जाम कंडक्ट करवाओ और तय समय पर भर्ती की प्रक्रिया लो, जैसे यूपीएससी करवाता है। तो इन सब बातों पर बात उठनी चाहिए। और एक कहते हैं ना कि आपको कहीं ग्राउंड में जाने की ज़रूरत नहीं है, आपको बहुत बड़ा यहाँ पर योगदान देने की ज़रूरत नहीं है। सिर्फ और सिर्फ आपको पता है कि आज के समय पर अगर कोई सबसे शक्तिशाली माध्यम है तो वो डिजिटल माध्यम है। आप घर में बैठकर डेली पाँच ट्वीट करो, डेली रीट्वीट करो, ये ट्रेंडिंग में आ जाता है, सरकार अपने आप प्रेशर में आ जाती है। और किस तरह से सरकार प्रेशर में आई वो आपको पता है।
हालांकि एसएससी का रिजल्ट डिक्लेयर किया गया है, 2018 में क्लियर होगा, और ये इसीलिए किया गया ताकि ये पूरा मुद्दा शांत हो जाए, आरआरबी वाला मुद्दा शांत हो जाए। तो इसे शांत मत होने देना, क्योंकि ये आपके भविष्य से जुड़ा हुआ है। यहाँ पर ये जो मुद्दा उठाया जा रहा है, मेन स्ट्रीम मीडिया का भूमिका यहाँ पर बहुत बड़ा होना चाहिए था, लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया का भूमिका नहीं है। तो यहाँ पर आप भी दिखा दो कि आपके पास में क्या पावर है, बाइकआउट करो मेन स्ट्रीम मीडिया को। टीआरपीज के लोभ में देश को किस तरह से गुमराह किया जा रहा है, हिंदू मुसलमान को किस तरह से लड़ाया जा रहा है, किन मुद्दों को दिखाना चाहिए, किन मुद्दों को दिखाया जा रहा है, रिया घर से निकली, रिया ने चाय पिया, रिया यहाँ पर पहुंची, रिया ये की, क्या है यार। तो इन सब बातों को समझिए। और जितने भी अभी तक बड़े-बड़े मुद्दे उठाए गए थे और सब शांत हो गए हैं, तो इन मुद्दों को आप शांत मत होने देना जब तक आपको आपका हक ना मिल जाए। और इस हक की लड़ाई में आप की जो तैयारी है उसे भी रुकने मत देना। आप अपनी तरफ से मेहनत से, ईमानदारी से, पूरी तरह से लगन से आप तैयारी करते रहो, ताकि सामने वाले को भी दिखे कि आप में टैलेंट है, बस उस टैलेंट को परखने की ज़रूरत है। ठीक है, तो डीमोटिवेट होने की ज़रूरत नहीं है। और जो उल्टे सीधे ख्याल आते हैं मन में, तो उस तरह के ख्याल को अपने मन में ना आने दें। हमेशा खुद को मोटिवेट रखने की कोशिश करें। मोटिवेशन लाने के कई तरीके होते हैं। मोटिवेशन आपको फैमिली से आ सकता है, मोटिवेशन आपको दोस्त से आ सकता है, मोटिवेशन आपको सामने वाले को देखकर आ सकता है। तो इस तरह से आप मोटिवेट करते रहो खुद को। और रोजगार के कई अवसर होते हैं और आपके सामने बहुत सारी अपॉर्चुनिटी सामने आएंगी लाइफ में, तो उन सब चीज़ों पे फोकस करना और हमेशा एक पॉजिटिविटी के साथ में काम करते रहना। इस मुहिम को रोकना मत, आप लगातार ट्वीट और रीट्वीट करते रहना। competition community के ट्विटर हैंडल पे भी इस ट्वीट को किया जाएगा, आप वहां से भी रीट्वीट कर सकते हो। ट्विटर का लिंक मैं जो है इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डलवा दूंगा। ठीक है, तो लगातार इस मुहिम को जारी रखिएगा। इसमें हम जितना योगदान दे सकते हैं हम बिल्कुल देंगे, आखिरी समय तक देंगे। और जब तक जो मांग है, जो मेन मांग है, इनमें रिफॉर्म्स की मांग है, वो मांग हम लगातार उठाते रहेंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। आप अपना ख्याल ज़रूर रखिएगा। Thank you, thank you very much.
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।